लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
कई देशों में हाहाकार मचाने वाला कोरोना वायरस अब भारत में भी अपनी जड़ें मजबूत करता नजर आ रहा है। देश में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़कर 170 से ज्यादा हो गई है, वहीं तीन की अब तक मौत हो चुकी है। बहरहाल राजस्थान में भी अब इस महामारी का असर साफ तौर पर नजर आ रहा है। इस महामारी के चलते कल प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सीएमओ में अधिकारियों के साथ एक अहम बैठक की और एक अहम निर्णय लिया। जानकारी के मुताबिक बुधवार को हुई बैठक में सीएम गहलोत ने कहा कि प्रदेश की जनता का जीवन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा इस खतरनाक संक्रमण से बचाव के उपायों की समीक्षा के साथ ही राजस्थान में प्रथम चरण में 31 मार्च तक धारा 144 लागू किए जाने के निर्देश दिए हैं। इस संबंध में जिला मजिस्ट्रेट और उपखंड अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश जारी करने के लिए सूचित किया गया है। इसी के साथ अब किसी सार्वजनिक स्थान पर पांच या पांच से अधिक लोग एकत्रित नहीं हो सकते। हालांकि हॉस्पिटल, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन, सरकारी कार्यालय आदि को इस धारा से बाहर रखा गया है। इसी के साथ बता दें कि प्रदेश के झुंझुनू जिले में भी कोरोना वायरस से संक्रमित तीन मामले सामने आए हैं। झुंझुनू में मामला सामने आने के बाद सीएम गहलोत ने अन्य लोगों को संक्रमण से बचाने के लिए अगले दो तीन दिन तक मरीजों के घर से एक किलोमीटर के दायरे में कर्फ्यू लगाए जाने के निर्देश दिए हैं। जानकारी मिल रही है कि एक ही परिवार के ये तीन सदस्य इटली से आए थे। हालांकि बता दें कि जब ये तीनों सदस्य इटली से दिल्ली लौटे थे तब वे चेकिंग में नेगेटिव पाए गए थे। इसके अलावा खबर है कि एसएमएस अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड में कोरोना वायरस के 11 नए संदिग्ध मरीजों को भर्ती किया गया है।